Health insurance is must आज के टाइम में बहुत जरूरी है नहीं तो होगा क्या आपने पैसा बचाया मानलो बहुत effort किया बहुत मेहनत करी पता नहीं क्या क्या करा और एक समाउंट आपने बचा भी लिया 10 साल, 20 साल काम करके मानलो 10-20 लाख रुपे आपने बचा लिया किसी तरीके से, save कर लिया और अगर कोई बिमारी होगी तो किती दे लगी कि उस पैसे को खतम होने में आफता, 10 देन, 15 देन कितने लोग प्राक्टिकली मेरी इस बात से रिलेट कर पा रहे हैं सब कर पा रहे हैं और कितनों ने हेल्थ इंचुरेंस करा हुई है जादा भी लेते हो, तो प्रीमियम आपको बहुत जादा नहीं देना पड़ता है मार्जिनली एक्स्ट्रा होता है उसमें आपकी पूरी फैमिली कवर हो जाती है माला आप, आपकी वाइफ, आपके बच्चे सारे कवर हो जाते हैं इसको अप हेल्थ इंचुरेंस को, मेडिकल इंचुरेंस को, मस्ट है यह होनी ही चाहिए जातर ऐसे केस्स में क्या होता है जिन्होंने कोई ही इंचुरेंस अपनी नहीं कराइए होती है क्योंकि आप छोड़तो सकते नहीं उस परसन को जो हमारे साथ में है आप खुद अगर जोगया तो अब आपको ए तो नहीं कह सकते कि हान डूं तो ऐसे में क्या होता है एक तो savings आपकी खतम होती है बड़ीतेजी से दूसरा क्या खतम होता है और क्या होता है loan लेना पड़ेदा, उधार लेना पड़ेदा उस उधार को चुकाने का मतलब क्या है कि आप कभी जिन्दगी में दुबारा सेफ करी नहीं सकते समझ रहे हैं प्रॉब्लम कितनी बड़ी है और कितनी complicated है कि मलए जिन्दगी में कभी आप पैसा जोड़ ही नहीं पाऊगे कि जो कमाऊगे अब वो सारा उधार चुकाने में लगता रहे है या तो आप लोन लोगे bank bank से या अपने किसी दोस्तों से यहां से वहां से जिससे भी लोगे अगर नहीं दोगे उनको बापिस तो दोस्ती खराब करोगे